शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
भारत देश में अंग्रेजों के खिलाफ महात्मा मोहनदास करमचंद गांधी इन्होंने अंग्रेजों चले जाओ का नारा देकर देश में क्रांति की थी। इस क्रांति में देश के कई क्रांतिवीर शहीद भी हुए थे। आज उन शहीदों का स्मरण दिन था। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की ओर से nagpur के शहीद चौक स्थित शहीद क्रांतिकारक स्तंभ को मानवंदना देकर क्रांतिकारकों के प्रतिमा को पुष्पमाला पहनाकर अभिवादन किया गया। इस मौके पर मध्य nagpur शहर अध्यक्ष मिलिंद मानापुरे और राष्ट्रवादी कांग्रेस के शहर अध्यक्ष अनिल अहिरकर और पार्टी के तमाम कार्यकर्ता बड़ी संख्या में मौजूद थे। देश को आजादी 1947 में मिली थी, उसके पूर्व अंग्रेजों का शासन था। अंग्रेजों ने कई भारतीय गरीब, बेसहारा और जरूरतमंदों का खून चूसा था। हमेशा प्रताड़ित करना और उन्हें खुले आसमान के नीचे सांस लेना भी दुर्भर हो गया। अंग्रेजों ने भारतीय, हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई और अन्य धर्म के लोगों को भी नहीं बख्शा था। दिन रात उनसे कड़ी मेहनत करवाना और भूखे पैसे रखना, इतना ही नहीं तो लातों, घूंसों और बेल्ट से मारना, इतना ही नहीं तो बंदूक की गोली से उनकी छन्नी करना आदि कई जुल्म भारतीयों पर अंग्रेजों ने ढाए थे। इस अंग्रेजी सल्तनत से निजात पाने के लिए और भारतीय नागरिकों पर हो रहे अन्याय अत्याचार को दूर करने के लिए कई क्रांतिकारियों ने अपना लहू और शहादत दी थी। महात्मा गांधी इन्होंने अंग्रेजों चले जाओ का नारा भी बुलंद किया था, जिसके बाद देश में एक क्रांति की लहर फैल गई। अंग्रेजों चले जाओ इस आंदोलन में कई लोग क्रांतिकारक मारे गए। उन्हीं की याद में nagpur के शहीद चौक स्थित अमर जवान शहीद स्तंभ को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के मध्य शहर प्रमुख मिलिंद मानापुरे और राष्ट्रवादी कांग्रेस के शहर अध्यक्ष अनिल अहिरकर के साथ तमाम राष्ट्रवादी कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने स्तंभ को पुष्पमाला पहनाकर अभिवादन किया। शहीद चौक से कैमरा पर्सन सुभाष के साथ संजय मीरे, INBCN News nagpur.